दोस्तों, जैसे ही बरसात का मौसम शुरू होता है, हमारे घर में छोटे-छोटे कीड़े खाने के लिए आ जाती है ये छिपकली। और ये इतनी ज़्यादा जहरीली होती है कि अगर किसी चीज़ में गिर जाए तो उस चीज़ को पूरा जहरीला कर देती है दोस्तों। इसीलिए दोस्तों, कई सारे लोग इससे इतना ज़्यादा घबराते हैं कि जहाँ पर भी ये होती है ना, वहाँ डर की वजह से उनकी चीखें निकल जाती हैं। इसीलिए हम इसे अपने घर से भगाने की कोशिश करते हैं, लेकिन छिपकली ऐसी होती है जो घर से जाने का नाम ही नहीं लेती। कई बार तो ये हमारे कपड़ों में भी घुस के बैठ जाती है और उन्हें पहनते हुए हमें बहुत ही ज़्यादा डर लगता है और ये काट भी लेती है दोस्तों, इसका जहर बहुत ही ज़्यादा तेज़ होता है। तो अगर आप भी इन्हें अपने घर से भगाना चाहते हैं तो आपके लिए एक ऐसा बेहतरीन उपाय मैं शेयर करूँगी जिसे एक बार ही इस्तेमाल करेंगे ना आप, और आपके घर में जितनी भी छिपकलियाँ हैं वो गायब हो जाएंगी। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी के आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक बर्तन में पानी लिया है, तो लगभग आधा गिलास के करीब ही आपको पानी लेना है। और इसके बाद दोस्तों, मैं इसके अंदर डाल रही हूँ प्याज के छिलके। जी हाँ, प्याज जो हम छील के और इसके छिलके फेंक देते हैं ना, ये छिलके बहुत ही ज़्यादा काम के होते हैं, बहुत सारी रेमेडी में ये यूज़ होते हैं। और दोस्तों, इनकी जो गंध होती है बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है, इसीलिए छिपकलियाँ ना इनसे बहुत ही ज़्यादा घबराती हैं। इसके बाद दोस्तों, मैंने यहाँ पर लिया है हरी मिर्च। ये देखिए दोस्तों, ठीक है। अब हरी मिर्च को हमें पूरा नहीं डालना है, इस तरह से ना तोड़कर इसके जो पीछे वाली डंडी होती है ना, उसका ही मैं यहाँ पर इस्तेमाल कर रही हूँ। दोस्तों, अगर आप भी अपने घर से छिपकलियों को भगाना चाहते हैं और उन्हें भगा भगा कर बहुत ही ज़्यादा थक गए हैं, तो इस रेमेडी को एक बार आप यूज़ करके देखिएगा, ऐसे आपके घर से छिपकली गायब हो जाएंगी ना, जैसे कि आपके घर में कभी छिपकली थी ही नहीं। साथ ही दोस्तों, दुनिया के कौन से कोने से आप इस वीडियो को देख रहे हैं ये भी मुझे ज़रूर बताइएगा, जिससे मैं भी ये जान सकूं कि मेरा वीडियो आखिर दुनिया के कौन से कोने से कौन देख रहा है। अगली चीज़ ली है दोस्तों हमने यहाँ पर चाय की पत्ती। जी हाँ, वही चाय की पत्ती जिसका यूज़ हम चाय पीने में करते हैं, वही चाहिए आपको। तो लगभग आधा चम्मच के करीब मैंने यहाँ पर चाय की पत्ती को ऐड कर दिया है। दोस्तों, ये जो चाय की पत्ती होती है इसमें अंदर कैफीन होता है, जो कि कीड़े मकोड़ों को भगाने के लिए बहुत ही ज़्यादा असरकारक है। ठीक है, इन तीनों चीज़ों को अच्छे से हम मिला लेंगे और चलते हैं इसे किचन में लेकर, क्योंकि इसे हमें ना एक बार अच्छे से उबाला लेके आना है। ठीक है, जिससे हमने जो इसके अंदर चाय की पत्ती, प्याज और जो हरी मिर्ची डाली है ना, वो अच्छे से अपना जितना भी रस है वो इस पानी के अंदर छोड़ दे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अच्छे से यहाँ पर ये पानी खौल गया है। बस इसको बंद कर देंगे और छन्नी से इसको छान लेंगे। तो यहाँ पर मैं इसको अच्छे से छान लेती हूँ। मिश्रण भी पूरी तरह से दोस्तों ठंडा हो चुका है। ये देखिए, बस ये जो छिलके हैं ना, इनका हमें कुछ नहीं करना है, इनको हम साइड कर देते हैं। और देखिए, अब हम इसके अंदर डालने वाले हैं डिटॉल या फिर सेवलॉन, जो भी आपके पास है आप इस्तेमाल कर सकते हैं।
ये भी देखिए आपको सबको पता है कि जब हमारे कहीं चोट वगैरह लग जाती है तो हम इसका इस्तेमाल करते हैं और इसकी जो स्मेल होती है बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है। जैसे ही आप इसके अंदर डालोगे, ये जो हमारी चाय की पत्ती का पानी कह लीजिए या जो ये रेमेडी है, इसका कलर पूरी तरह से चेंज हो जाएगा। ये देखिए, ठीक है, बस इसको अच्छे से दोस्तों हमें मिक्स कर लेना है। ऑलरेडी मैंने पहले भी बहुत सारी वीडियो बनाई हुई है कि छिपकलियों को आप किस तरह से घर से निकाल सकते हैं। बहुत अच्छे अच्छे उनमें कमेंट आए हैं, काफ़ी सारे लोगों ने उन्हें ट्राई किया और उन्हें बहुत अच्छे रिजल्ट मिले। इसके बाद दोस्तों कोई भी आप स्प्रे की बोतल ले सकते हैं, उसके अंदर हमें क्या करना है, ये जो हमने मिश्रण तैयार किया है ना दोस्तों, इसको इस तरह से ट्रांसफ़र कर लेना है। ये देखिए, ठीक है, आधा ग्लास मैंने बोला था, आधा ग्लास ही काफ़ी रहेगा आपके लिए और आप इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं। अब बस इसको इस तरह से बंद कर देंगे। अब ये हमारा जो मिश्रण है बिल्कुल बनकर तैयार हो गया है। अब दोस्तों इसको आपको अपने घर के हर उस कोने पर अच्छे से छिड़क देना है जहाँ पर भी आपको लगता है कि छिपकलियाँ सबसे ज़्यादा मंडराती हैं। और दोस्तों सिर्फ छिपकली ही नहीं, अगर आपके घर पे छोटे-छोटे से भुनके जैसे उड़ते हैं, जैसे वॉश बेसिन के ऊपर आपने देखा होगा या कहीं भी जहाँ पे आप फ्रूट्स वगैरह रखते हैं वहाँ पे भी आपने देखा होगा छोटे-छोटे से कीड़े हो जाते हैं, वहाँ पर भी आप इसको डाल सकते हैं। खासकर दोस्तों उन जगह पर तो आपको इसको ज़रूर से छिड़कना है जहाँ पर छिपकलियाँ छुप कर बैठती हैं, जैसे कि दरवाजे के पीछे, कपड़ों के पीछे भी आपने देखा होगा बहुत सारी छिपकली छुप कर बैठ जाती हैं और जब हम कपड़े उठाते हैं ना तब हमें पता चलता है। तो अपनी अलमीरा में भी इसको अच्छे से आप छिड़क दीजिएगा। और दोस्तों बल्ब के आसपास तो बहुत ही ज़्यादा ये मंडराती हैं क्योंकि यहाँ पर छोटे-छोटे कीड़े आते हैं, उनको खाने के लिए ये यहीं पर घूमती रहती हैं। कभी आपने देखा होगा घड़ी के पीछे चली जाती हैं या कोई पेंटिंग वगैरह हो तो उसके पीछे छुप कर बैठ जाती हैं, तो वहाँ पर भी आपको अच्छे से इसको स्प्रे कर देना है। और इसके साथ ही साथ दोस्तों हमारी जो नालियाँ होती हैं घर में, वॉश बेसिन होता है, उसमें भी आप इसको डाल सकते हैं। अगर आपकी किचन सिंक से या फिर इस तरह से वॉश बेसिन से छोटे-छोटे से कीड़े बाहर आते हैं तो इस लिक्विड को अच्छे से डाल दीजिए, वो भी बिल्कुल बाहर नहीं आएंगे। बहुत ही बढ़िया तरीका है दोस्तों, आजमा कर ज़रूर से देखिएगा। फटाफट से बनके तैयार हो जाता है, कोई भी झंझट नहीं है और कोई भी ज़्यादा खर्चा नहीं है। तो इसे आजमाइए और आजमाने के बाद मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा कि ये ट्रिक आपको कैसी लगी। तो दोस्तों आज की इस वीडियो का यहीं पे एंड करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रही होगी। तो कल फिर से मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, और आज के वीडियो देखने के लिए दोस्तों आपका दिल से धन्यवाद। Bye bye everyone.